किसी को कोई क्वेश्चन हो तो पूछ सकता है।
मैम मैम ऑफलाइन क्लास तो स्टार्ट हो गई है, लेकिन जो बच्चे स्कूल नहीं आ पा रहे हैं उनकी पढ़ाई कैसे होगी? राहुल के पापा ने तो साफ मना कर दिया स्कूल आने से।
अरे तुम उसकी टेंशन मत लो, वो अभी भी टीचमिंट ऐप के द्वारा हमारे साथ लाइव है। शहर शहर, गांव गांव अब टीचर्स ले रहे हाइब्रिड क्लास टीचमिंट के यूनिक फीचर्स के साथ।
स्वागत है एक और नई वीडियो में। तो इस वीडियो में लेके आ चुके हैं क्लास टेंथ वर्कशीट जो कि आपकी आ चुकी हैं 28 सितंबर की। तो इसमें हम आपको फुल सोल्यूशन बताएंगे, तो बने रहिए वीडियो के अंत तक। कक्षा 10 विषय हिंदी, दिनांक 28 सितंबर है। अध्याय का नाम है नेताजी का चश्मा, लेखक हैं स्वयं प्रकाश। स्वयं प्रकाश टॉपिक का नाम है हिंदी गद्य खंड भाग 2 और 3। ओके स्टूडेंट, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। अगर चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लें। तो इसके पहले हम क्वेश्चन देख लेते हैं, फिर इसके हम आंसर भी देखने वाले हैं। आपको यहाँ पर दिख रहा होगा ये इसके आंसर दिए गए हैं। चलिए देखते हैं पहले क्वेश्चन, क्वेश्चन क्या दिए गए हैं। पहले क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन दिया गया है, हालदार साहब को एक देशभक्त द्वारा किसका मजाक उड़ाना सही नहीं लगा। चलिए दूसरे क्वेश्चन को देखते हैं। हालदार साहब अपने काम से कितने वर्ष तक उस कस्बे से गुजरते रहे। और तीसरा क्वेश्चन दिया गया है, हालदार साहब की आंखों में आंसू क्यों आ गए। फोर क्वेश्चन दिया गया है, हालदार साहब भूत के सामने अटेंशन में खड़े क्यों रहे। फाइव क्वेश्चन है, चश्मा किससे बना हुआ था। चलिए पहले क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। हालदार साहब को पान वाले द्वारा एक देशभक्त का इस तरह मजाक उड़ाया जाना अच्छा नहीं लगा। मुड़कर देखा तो आवा अवाक रह गए। एक बेहद बूढ़ मरियल सा लंगड़ा आदमी सिर पर गांधी टोपी और आंखों पर काला चश्मा लगा, एक हाथ में एक छोटी सी संदूकची और दूसरे हाथ में एक बांस पर डंडे बहुत से चश्मे लिए अभी अभी एक गली से निकला था और अब एक बंद दुकान के सहारे अपना बांस टिका रहा था। तो इस बेचारे की दुकान भी नहीं फेरी लगता। हालदार साहब चक्कर में पड़ गए। पूछना चाहते थे कि इसे कैप्टन क्यों कह, कहते हैं, क्या यही इसका वास्तविक नाम है। लोकनिप वाले ने साफ बता दिया था कि अब वह इस बारे में और बात करने को तैयार नहीं है। ड्राइवर भी बेचैन हो रहा था, काम भी था। हालदार साहब जीप जीप में बैठकर चले गए। हालदार साहब को पान वाले का मजाक उड़ाया जाना अच्छा क्यों नहीं लगा। खा नंबर है, हालदार साहब पान वाले के बारे में क्यों जानना चाहते थे। गा, गा नंबर है, हालदार साहब जीप में बैठकर क्यों चले गए।
और गा नंबर दिया गया है, यानी चश्मा तो था लेकिन संगमरमर का नहीं था। घा है, हलदार साहब अब भी नहीं समझ पाए। ड़ा नंबर है, दो साल तक हलदार साहब अपने काम के सिलसिले में उस कस्बे से गुजरते रहे। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, हलदार साहब की आंखें भर आती हैं क्योंकि मूर्ति पर संकड़े का चश्मा था। उन्होंने सोचा कि कस्बे में अब भी देशभक्ति है, देश की भावी पीढ़ी में भी अपने देश के नेताओं के प्रति सम्मान का भाव है। फिर इसके बाद फोर क्वेश्चन का आंसर दिया गया है, हलदार साहब मूर्ति के सामने अप, सामने अटेंशन क्यों खड़े हो गए? हलदार साहब को कई दिनों से मूर्ति की आंखों पर चश्मा लगा हुआ नहीं दिखाई दे दिया था। आज अचानक उन्हें मूर्ति की आंखों पर सरकड़े से बना छोटा सा चश्मा दिखाई दिया। वे मूर्ति को आदर से देखने के लिए उसके सामने अटेंशन की मुद्रा में खड़े हो गए। अब पांचवें क्वेश्चन का आंसर देखते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर दिया गया है, परंतु आदत से मजबूर हलदार साहब की नज़र चौराहे पर आती ही आंखें मूर्ति की ओर उठ गईं। वे जीप से उतरे और मूर्ति के सामने जाकर खड़े हो गए। मूर्ति की आंखों पर संकड़े से बना हुआ था छोटा सा चश्मा रखा था, जैसा बच्चे बना लेते हैं। यह यहाँ देखकर हलदार साहब की आंखें नम हो गईं। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपने class tenth Hindi worksheet 28 September जो कि आपकी आ चुकी हैं, तो उसमें हमने आपको फुल solution बता दिया है। तो अगर आज का आपको हमारा वीडियो पसंद, वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को ऑन कर लें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।